Hello friends, mera Nam Shahid Hasan hai और मेरा YouTube channel E&I talk में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इलेक्ट्रिकल का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे, जो transformer का एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसका नाम है Buchholzrelay। कि बुकल, Buchholzrelay कैसे काम करता है और जो है ये कैसे जो है कहाँ इसका यूज किया जाता है और ये कब एक्टिवेट होता है, इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, video को last tk देखिए, video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, comment कीजिए, share कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, ताकि आगे आने वाले नए नए video का notification आप लोगों को मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे Buchholzrelay। Buchholzrelay जो है इसका इन्वेंटर है मैक्स बुकल्ज। ये जो है 1921 में जो है इसको यूज में लाए थे। तो फ्रेंड्स, मेनली transformer दो तरह का होता है, एक होता है पावर transformer, दूसरा होता है, अ, जो है डिस्ट्रीब्यूशन transformer। तो पावर transformer जो है ये जो है ज़्यादा वोल्टेज के लिए, ज़्यादा वोल्टेज डील करने के लिए यूज किया जाता है, और जो है डिस्ट्रीब्यूशन transformer है उसको जो है थोड़ा सा कम वोल्टेज के लिए, लो वोल्टेज के लिए, लो वोल्टेज को डील करने के लिए यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जो है इसको तो है सर्किट ब्रेकर वगैरह से जो है इसको जो है कर लिया जाता है, कमांड कर लिया जाता है। बट ये जो है हमारा जो पावर transformer है ये ऑयल इमर्स्ड होता है और इसको जो है, अ, कंट्रोल करने के लिए, इसके अंदर कोई फॉल्ट ओकर ना हो, उससे बचने के लिए जो है जो है हम लोग वहाँ पे Buchholzrelay का यूज करते हैं, जो बहुत एक इम्पोर्टेंट पार्ट है transformer का। ये जो है डिटेक्ट करता है कोई internally fault जब होता है transformer के अंदर तो उसको डिटेक्ट करता है और ये बताता है कि भाई ये transformer में कुछ गड़बड़ होने वाला है। तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग देख लेते हैं, ये है Buchholzrelay कि Buchholzrelay जो है उसका ये पार्ट है, ये हो गया अलार्म सर्किट और ये हो गया मरकरी स्विच और ये हो गया हिंज पॉइंट और ये जो हो गया transformer का जो है जो मेन टैंक होता है उसके थ्रू ये पाइप से जुड़ता है, ये इस साइड वाला, और दूसरा साइड वो जो है ये कंजर्वेटर टैंक का जो है पाइप होता है उससे जुड़ता है। और ये हो गया टेस्ट को, ये हो गया फ्लैप और ये हो गया मरकरी स्विच, ये दूसरा मरकरी स्विच है जो है ट्रिप सर्किट से जुड़ा हुआ होता है। और ये हो गया फ्लोट, ये फ्लोट वो है फ्रेंड जो अक्सर जो है पानी की टंकियों में भी लगाया जाता है अलार्म के लिए कि पानी फुल हो गया है। तभी हम लोग देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। फ्रेंड्स, अक्सर इन सभी इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि जो है Buchholzrelay क्या है, कहते कैसे काम करता है, इसका जो है मैं बताऊंगा last में कि इंटरव्यू के अंदर, अ, क्लाइंट से कैसे जवाब दिया जाएगा शॉर्ट में, उसको भी मैं बताऊंगा आप लोगों को। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि जब बबल्स वगैरह भर जाते हैं तब ये जो है ये बबल्स जब भर जाते हैं इसके अंदर में तो ये तब जाके ये ऑपरेट होता है अलार्म सर्किट। और यहाँ पे जब तेल आता है एकदम फोर्स के साथ में तभी जाके ये जो है ट्रिप, जो है ट्रिप सर्किट जो है तब एक्टिवेट होता है। तो फ्रेंड्स, इसका जो है ये कब ऑपरेट होता है इसका कुछ वजह है कि कब ये किस कारणों से जो है इसका जो मेन कारण है उसको मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहला तो है शॉर्ट सर्किट।
दूसरा है कोर हीटिंग और तीसरा है वाइंडिंग फॉल्ट। इन वजह से क्या हो, इन वजहों से क्या होता है कि जो है ऑयल गर्म होता है और गर्म होने के बाद में इसमें बबल्स बनते हैं। तो बबल्स जब बनते हैं तो इधर से जाते हैं, इधर आते हैं, इसको टच करते हैं तो इसको कुछ नहीं, इसमें जो है इसका जो है कुछ भी चेंजिंग नहीं होता है इसमें, और ये सीधा ऐसे निकल जाते हैं। यहाँ यहाँ आते हैं बबल्स, बबल्स आकर जो है इसको प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद में क्या होता है फ्रेंड्स कि जो है ये हल्का इसमें जो इसका पोजीशन में चेंजिंग होता है और ये देखिए यहाँ पे मरकरी डाल के रखा गया होता है। जब ये मरकरी डाल के रखा जाता है यहाँ पर तो ये तो अभी ये कांटेक्ट नहीं बनाया है दूसरे से कांटेक्ट, ये इलेक्ट्रोड ये इलेक्ट्रोड दूसरे से कांटेक्ट में नहीं है। लेकिन बबल्स जब आते हैं, जब इस फ्लॉप को जो है, इस फ्लोट को जो है वो थोड़ा सा प्रेस करते हैं, प्रेस होने के बाद में जो है टच कर जाता है इसमें। जब ये टच करता है तो ये मरकरी जो है एक मेटल है एक तरह का, ये इसको दोनों को जो इलेक्ट्रोड को कनेक्ट कर देता है और जो है अलार्म सर्किट जो है वो एक्टिवेट हो जाता है और वो अलार्म देता है कि भाई जो है transformer में कुछ गड़बड़ होने वाला है। तो फ्रेंड्स अक्सर ऐसा भी होता है जब transformer नया होता है, जब हम लोग इंस्टॉल करते हैं उसको, तो उसके टैंक में जो है कुछ गैस रह जाते हैं। कभी-कभी इन गैस की वजह से भी जो है ये अलार्म करने लगता है। तो नया नया में ऐसा होता है। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए एक जो है रिलीज कोक दिया हुआ है। इस इसमें से क्या किया जाता है कि गैस को निकाल कर जो है लैब में भेजा जाता है। लैब में जाकर वो उसको ले जाकर चेक किया जाता है कि इसमें जो है गैस बना है वो गैस किस तरह का है, क्या कलर है, transformer के लिए कितना हार्मफुल है, कितना नुकसान दे सकता है, ये वहाँ पे चेक कर लिया जाता है। तो जो है वो ऐसे सर्किट वो जो है ब्रेक नहीं करता है, लेकिन पहले वार्निंग दे देता है भाई कि कुछ transformer में गड़बड़ होने वाला है। बाद में क्या होता है फ्रेंड्स के बबल्स के जाने के बाद में जब transformer में से जब transformer का जो मेन टैंक है वहाँ से जब तेल एकदम स्पीड से आता है और स्पीड में आने के बाद में इसको धक्का देता है एकदम से, और जो है धक्का देने के बाद में जो ये हिंज है वो जो है ऐसे ऐसे जो है घूम जाते हैं। घूमने के बाद में क्या होता है फ्रेंड्स के जो है ये जो है ऐसे हिलने के बाद में ये जो मरकरी स्विच है, मरकरी स्विच को जाकर ये टच करता है। टच करने के बाद में ये इलेक्ट्रोड और ये इलेक्ट्रोड जो है दोनों जो है एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं। जब ये कनेक्ट होते हैं एक दूसरे से तो फ्रेंड उस टाइम में क्या होता है कि जो है ट्रिप सर्किट जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। और ये एक्टिवेट होने के बाद में वो जो है सर्किट ब्रेकर होता है, उसके बाद में सर्किट ब्रेकर को वो ट्रिप कमांड देता है कि देखो भाई कि इसमें कुछ बड़ा घटना होने वाला है। अगर क्या होगा फ्रेंड्स, अगर ये हम लोग इसमें Buchholzrelay अगर नहीं डालेंगे तो जो है तेल हमारा डायरेक्ट तो यहाँ सीधा निकल के कंजर्वेटर टैंक में चला जाता, लेकिन यहाँ पे ये लगाया गया है तो ये जो है डिटेक्ट करता है कि कैसे जो है जो इसमें कुछ गड़बड़ी होने वाला है, जो है ऑयल जो है लिमिट से ज़्यादा गर्म हो गया है, तो ये डिटेक्ट करके हम लोगों को बताता है और जो है वो सर्किट ब्रेकर को ट्रिप कमांड देता है। और ट्रिप कमांड देने के बाद में वो क्या है कि वो ट्रिप हो जाता है। वो सर्किट ब्रेकर का कुछ अलग दूसरा जो है उसका अलग काम है, उसको हम लोग दूसरा वीडियो हम बाद में देखेंगे, पहले हम लोग इसको जो है समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स जो है ये ऐसे ही काम करता है। और जो हमेशा याद रखिएगा जो है ना, इसका पूछेगा कि वहाँ पे कुछ दिया हुआ रहता है चेक करने के लिए, तो बताइएगा कहाँ कहाँ पे रिलीज चौक रिलीज कोक दिया हुआ होता है, वहाँ से हम लोग गैस को निकालते हैं और वो लैब में सेंड कर देते हैं कि भाई इसको चेक करके आप लोग बताओ। तो फ्रेंड्स ऐसे काम करता है हमारा ये Buchholz relay. और Buchholz relay जो है जब इंटरव्यू में अगर क्लाइंट पूछता है कि Buchholz relay क्या है, तो एकदम सिंपल से उसको हम लोग जवाब देंगे फ्रेंड्स कि Buchholz relay जो है ये एक प्रोटेक्टिव डिवाइस है जो ऑयल इमर्ज transformer में यूज किया जाता है। और जो है ये इंटरनली कोई फॉल्ट होता है, कोई इंटरनली जो है फॉल्ट ऑकर होने के बाद में ये एक जो है वार्निंग देता है। और जो है वार्निंग देने के बाद में बताता है कि transformer में कुछ बड़ा घटना होने वाला है, इससे जो है ट्रिप कम, इसको ट्रिप कराया जा सकता है। यही वो देता है, ये एक जो है प्रोटेक्टिव डिवाइस है, ऐसा हम लोग उसको बोलेंगे तो फिर हमारा काम हो जाएगा। फ्रेंड्स video कैसा लगा ये जो है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.